जय हिंद साथियों, मैं हूं BALDEV SINGH BHATI और आ चुका हूं लेटेस्ट न्यूज़ लेकर, क्योंकि मुझे बहुत से मैसेज आ रहे थे कब से कि भाई जो samaj kalyan scholarship है उसके फॉर्म कब स्टार्ट होंगे। तो आखिरकार आज भाई नोटिस आ ही गया तेरह तारीख को, और जो फॉर्म है वो कल से स्टार्ट होने वाले हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए ना वीडियो पूरा एंड तक देखना कि कौन स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकता है और कौन नहीं। तो ये चीज़ ना बहुत से लोगों को समझ नहीं आती, चाहे कितना भी समझा दो, तो इसलिए इस बार ना ध्यान से सुन लेना। सबसे पहले देखो, जो भी S C S T category के लोग हैं वो सब इसमें अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप कोई सा भी कोर्स कर रहे हो। जैसे आपकी बीए चल रहे हो तो भी आप कर सकते हैं, बीए बीएड चल रही हो, बीएसटीसी चल रही हो, आईटीआई चल रही हो, डिप्लोमा चल रहा हो, यानी कि जो जो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस आपको scholarship देती है। वैसे आपका कॉलेज का इसमें होना मैटर करता है, क्योंकि बहुत सी ऐसे कॉलेजेस होती है जो जिसका मतलब नाम नहीं होता है लिस्ट में, तो वो आपको कॉलेज से या तो पूछ लेना या फिर आपको ऑनलाइन पता चल जाएगा जैसे ही आप इसका फॉर्म अप्लाई करवाते हो। तो तो ये काफ़ी सही scholarship है, क्योंकि इसमें जितनी भी फीस आपकी लगती है, चाहे आपकी फ़ीस दस हज़ार है तो दस आपकी वापस आ जाएगी, चाहे पचास है तो पचास आपके वापस आ जाएगी। तो ये सबसे राजस्थान में मेजर scholarship फॉर्म्स में से एक है, तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पहली बात तो जो एस सी एस टी के लोग हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। परसेंटेज की कोई लिमिट नहीं है, चाहे कितने भी भाई तैंतीस परसेंट हो, चौंतीस परसेंट हो, कोई भी कर सकता है। उसके बाद ओबीसी वर्ग, ओबीसी एमबीसी, लेकिन वो लोग बीपीएल होना चाहिए, यानी कि जो एपीएल लोग हैं ना वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। अबोव पॉवर्टी लाइन, यानी कि ढाई लाख से जिनकी आय ऊपर है वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। चाहे आप आय प्रमाण पत्र बनवा के ले आओ, स्टिल आप अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि जो आपकी कैटेगरी है वो जनाधार में पहले से फिक्स्ड है एपीएल। उसके लिए आपका बीपीएल कार्ड होना जरूरी है, वो सब अपडेट होगा, उसके बाद आप इसमें कर सकते हो, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। तो आप समझ गए कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, चाहे आप फिर जनरल हो या फिर ओबीसी हो, एमबीसी हो, कोई भी अप्लाई कर सकता है, अगर बीपीएल हो तभी। ऐसे नहीं भाई जो एपीएल वाले लोग हैं वो तो सिर्फ एससी एसटी वाले हैं, एससी एसटी चाहे एपीएल बीपीएल कुछ भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो आई होप आपको समझ आ गया इसमें कौन अप्लाई कर सकता है। अब जान लेते हैं इसकी दूसरी जानकारी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है जो इलेवेंथ ट्वेल्थ के स्टूडेंट है वो मतलब उनके अलावा के अतिरिक्त कक्षा ग्यारह व बारह उत्तर मैट्रिक यानी कि दसवीं के बाद। अब यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है, इसमें जो मतलब ट्वेल्थ पास आउट है फिर चाहे कोई सा भी कोर्स हो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साइट है वो ये नहीं है, आपको सीधा एस एस ओ पे लॉगिन करके जो पोर्टल है वो मिल जाएगा। उसके बाद ये फॉर्म वैसे आप अपने नज़दीकी ई मित्रा से ही भरवा सकते हैं, क्योंकि इसमें चाहिए फिंगरप्रिंट, जो कैंडिडेट होता है उसको खुद को ई मित्रा पर आना ज़रूरी होता है, आप घर बैठे अप्लाई नहीं कर सकते हैं।
अब देखो जो निर्धारित तिथियां हैं वो है, पहली बात तो निर्धारित ये कभी होती नहीं है, जो डेट है वो बढ़ती रहती है इसकी। तो स्टार्ट इन्होंने बोला है कि 14 नवंबर यानी कि कल से स्टार्ट हो जाएंगे और जो लास्ट डेट है वो है 31 जनवरी 2025, जो कि मुझे उम्मीद है कि लगभग एक या दो महीने आराम से और बढ़ेगी। लेकिन भाई इतना टाइम आपको ये पहले से ही दे रहे हैं, फिर भी अगर आप लेट करते हो तो आप जितना भाई घटिया इंसान कोई नहीं है। टाइम पे अपना फॉर्म फिल करवा लें ताकि आप खुद भी टेंशन से बचें और दूसरों को भी टेंशन से बचा सकें, क्योंकि मुझे पता है भाई लोग पीछे पड़ जाते हैं, भाई अब कुछ कर कुछ कर, क्या करें क्या नहीं करना है। इसके लिए टाइम पे ही फॉर्म अपना अप्लाई करवा लें, चाहे कोई सा भी फॉर्म हो, ये नहीं। अब देखो एज लिमिट, सॉरी आय सीमा, इनकम लिमिट, इनकम लिमिट यहाँ पे देखो शो कर रखी है ढाई लाख से कम। जो आपका चार पेज का आय प्रमाण पत्र है वो आपको बनवा कर अपने जन आधार में अपडेट करवाना होगा। वो भी आप घर बैठे नहीं कर सकते, आपको ई मित्रा की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो चार पेज का आय अगर आपको चाहिए तो सिंपली फोर पेज आय लिख दीजिए। ये जो फर्स्ट पेज है ना, फर्स्ट साइट, फर्स्ट सेकंड कोई भी आ जाएगी, सब पे आपको मिल जाएगा ये वाला फॉर्म। ये देखो ये वाला है चार पेज का फॉर्म, जिसपे देखो साइन देख लो दो गवाह के। गवाह ऐसे नहीं कि भाई चाचा के ताऊ के साइन करवा लिए, आपको करवाने हैं दो उत्तरदायी गवाह, यानी कि जो फर्स्ट ग्रेड या फिर गजेटेड ऑफिसर होते हैं या फिर सरपंच, ग्राम सेवक। ये देखो लिखा हुआ है यहाँ पे, ग्राम सेवक, पटवारी, महापौर, नगर निगम सदस्य, नगर पालिका सदस्य। आप पढ़ लेना भाई तसल्ली से, मेरे पास इतना टाइम नहीं है। तो फिर से आते हैं नोटिस पे, और इसके लिए आपको रेडी क्या क्या रखना है ये भी एक बार ना देख ही लो अच्छे से। एक सेकंड, फ्री सिप कार्ड ये भी कुछ नहीं है। देखो दस्तावेज, पहले बात तो आय प्रमाण पत्र लेटेस्ट, हर साल आपको पता है चेंज होता है, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद आपका मूल निवास लेटेस्ट होना चाहिए, उस पर टोकन नंबर होने चाहिए वैलिड, यानी कि ऐसे नहीं कि आप पाँच साल पुराना चला रहे हो, दस साल पुराना। खैर चल जाते हैं अगर आपका डिजिटल है तो, क्योंकि उस पर टोकन नंबर होते हैं, लेकिन अगर नहीं चलते हैं तो आपको नए बनाने हैं टाइम पर ही। उसके बाद जाति प्रमाण पत्र आपका वैलिड होना चाहिए एकदम सही। जो एस सी एस टी वाले उनको तो कुछ नहीं चाहिए क्योंकि उनका एक बार बनता है बस डिजिटल, उसके बाद कोई लफड़ा नहीं है। बाकी जो ओबीसी वाले उनको हर साल रिन्यू करना पड़ता है। खैर आजकल तो आप जाति बनाते हो तो अपने आप जनाधार से ये सब लिंक हो जाता है, आपको मैन्युअली अलग से कुछ नहीं करवाना पड़ता। अगर आपका नया बनाया हो तो सब अप टू डेट है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद गत वर्ष की अंक तालिका, यानी कि जैसे आप फर्स्ट ईयर का फॉर्म फिल कर रहे हो तो बारहवीं की मार्कशीट, दसवीं की मार्कशीट, ये सब आपको रेडी रखनी है ओरिजिनल। उसके बाद एक और चीज़ यहाँ पे शो नहीं की है इन लोगों ने, जो फीस रसीद है, क्योंकि बहुत से लोग अपनी कॉलेज से फीस रसीद लेते नहीं है या फिर उनकी फ़ीस रसीद गुम हो जाती है, तो वो भी आपको रेडी रखनी है। और पहले से ही ना आप कॉलेज से अटेस्टेड करवा ले, यानी कि जो आपकी फ़ीस रसीद है उस पर साइन करवा ले प्रिंसिपल का, क्योंकि फिर से ना आपको ऑब्जेक्शन के लिए चक्कर काटने पड़ते हैं, तो वो वाला लफड़ा नहीं रहेगा। उसी के साथ साथ देखो बेसिक चीज़ें आपको क्या क्या चाहिए, आपका नाम सही होना चाहिए, जो आपकी कैटेगरी है वो सही, आपका आयु, आपकी एज, माता पिता का नाम, ये सब आप अपनी मार्कशीट के हिसाब से करवा लेना। अब वो भी ऐसे नहीं होता, सबसे पहले आपको मार्कशीट के हिसाब से आधार में सही करवाना है और आधार के बेस पर जन आधार में अपडेट करवाना है। उसके बाद बैंक डायरी आप जन आधार में अपडेट करवा सकते हैं ई मित्रा से। उसके बाद मोबाइल नंबर और बाकी सब इनकम डिटेल वगैरह ये सब तो जन आधार पे हो ही जाएगा। उसके बाद भाई ज़्यादा कुछ डिटेल इसमें कुछ नहीं है, बस इतनी सी चीज़ है भाई। एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जो बायोमेट्रिक उपस्थिति है आपको कॉलेज में, ये देखिए माह में कम से कम एक बार शिक्षण संस्थान यानी कि आपके कॉलेज में जाकर जो छात्रवृत्ति पोर्टल है वहाँ पर जाकर बायोमेट्रिक करवाना है, अंगूठा लगवाना है। ये ये चीज़ भी आप ध्यान रखना, क्योंकि बहुत से फॉर्म तो ऐसे रिजेक्ट हो जाते हैं कि आपने अंगूठा नहीं लगवाया, तो ये वाला लफड़ा आपको नहीं करना है। तो बस इस नोटिस में ज़्यादा कुछ पढ़ने लायक है नहीं दोस्तों, हो सकता है मेरी कुछ जानकारी है छूट गई है आपको देना, स्टिल अगर कुछ छूटा है तो भाई कमेंट में बताइए, मैं डेफिनेटली आपको जवाब दूंगा। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है, डाउट है। Please subscribe if you are new user. अगर आप मेरे ई मित्रा के ग्रुप से नहीं आए हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन बताओ, ताकि मुझे पता तो चले कि <laughs> कोई देख रहा है भाई यूट्यूब पर। और अगर कोई भी आपको फॉर्म अप्लाई करवाना ऑनलाइन घर बैठे तो आप करवा सकते हैं, मेरे नंबर है डिस्क्रिप्शन पड़े वहाँ से। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिएगा जिनको scholarship चाहिए। पैसे भाई किसको नहीं चाहिए होते हैं। Thank you so much for watching.